Welcome dear students, आज हम पढ़ेंगे vascular tissue system के बारे में। जो vascular tissue system होता है इसमें नंबर ऑफ वैस्कुलर बंडल्स पाए जाते हैं जो स्टील में डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। स्टील जो है ये सेंट्रल सिलेंड्रिकल पोर्शन होता है स्टेम का और रूट का, और ये कॉमनली स्टील सराउंड होता है एंडोडर्मिस से, और स्टील में vascular bundles, pericycle, pith, medullary rays जो है वो पाए जाते हैं। ईच वैस्कुलर बंडल जो होता है उसमें जाइलम फ्लोएम टिश्यूज होते हैं, और जो वो जाइलम फ्लोएम टिश्यूज होंगे या तो उनके पास कैम्बियम होगा या तो वो बगैर कैम्बियम के होंगे। रूट्स में क्या होता है, सेपरेट जाइलम और फ्लोएम स्ट्रैंड्स जो है वो पाई जाती है। फंक्शन जो होता है इस सिस्टम, सिस्टम का, वैस्कुलर सिस्टम का, वो क्या है, कंडक्ट करना वाटर को और बाकी अदर न्यूट्रिएंट्स को रूट से लेकर लीव्स तक थ्रू जाइलम के जरिए, और ट्रांसलोकेशन करना प्रिपेयर्ड कार्बोहाइड्रेट्स की लीव से लेकर बाकी अदर स्टोरेज ऑर्गन्स तक, और जो ग्रोइंग रीजन्स होते हैं प्लांट बॉडी के, किसके थ्रू, फ्लोएम के जरिए। वैस्कुलर बंडल एलिमेंट जो है ये डिराइव होते हैं प्राइमरी मेरिस्टम के प्रोकैम्बियम स्ट्रैंड से, और जो वैस्कुलर बंडल होता है वो सर्कुलर रिंग में अरेंज हुआ होता है डाइकॉटिलिडन्स में, यानी डाइकॉट स्टेम में और डाइकॉट रूट में, और ये स्कैटर्ड होता है थ्रू आउट एक्सीज, किस में, मोनोकॉट स्टम्प्स में। ठीक, सर्टेन प्लांट्स में वैस्कुलर बंडल जो है वो स्कैटर्ड होते हैं, ठीक, विद इन वेल डिफाइंड पिथ। ऐसे बंडल्स को मेडुलरी बंडल्स कहते हैं, मेडुलरी वैस्कुलर बंडल्स कहते हैं। Example Mirabilis, Boerhavia, Bougainvillea, Achyranthes, Amaranthus etcetera. Vascular bundles जो है वो ऑकर करते हैं कॉर्टिकल रीजन जो होता है स्टेम का। सच बंडल्स को कहते हैं कॉर्टिकुलर, कॉर्टिकल बंडल्स। एग्जाम्पल है Casuarina, Nyctanthes. Primary vascular tissue, जो प्रोकैम्बियम होता है ये वैस्कुलर सिलेंडर जो है ना, उसे फॉर्म करता है। एज प्रोकैम्बियम डेवलप होता है, जो डायामीटर होता है ऑर्गन का वो इंक्रीज होता है। साइमल्टेनियसली क्या होता है, प्रोमेरिस्टम की सेल्स मल्टीप्लाई होने लगती हो, ला, होने लगती है और एनलार्ज होती है बल्क में। ठीक, एज ग्रोथ जो है कंटिन्यू होती है, जो फर्स्ट जाइलम सेल्स होती है वो बनती है मैच्योर, इनर और आउटर मार्जिन होते हैं सिलेंडर स्ट्रैंड्स के और ये सेपरेट होते हैं मोर या मोर वाइडली एक दूसरे से। एज स्ट्रैंड्स जो होती है ये एनलार्ज होती है साइज में। जो फर्स्ट मैच्योरिंग सेल होती है यंग स्ट्रैंड में वो फ्लोएम सेल्स होती है, जिन्हें कौन फॉलो करता है, first xylem cells. Thereafter first mature xylem and phloem cells जो है वो सेपरेट होते हैं रेडियली बाय प्रोकैम्बियल, जो स्टम्प्स में होता है, लीव्स में होता है और tangentially by promeristem in roots. अब हम पढ़ेंगे कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है वेस्कुलर बंडल्स के। वेस्कुलर बंडल जो होता है डाइकोटिलेडनस स्टम्प का, उसमें तीन मेजर जोन्स होते हैं। जाइलम, इसे वुड भी कह सकते हैं, फ्लोएम, इसे बस्ट भी कहा जा सकता है, और कैम्बियम। अब हम पढ़ेंगे जाइलम के बारे में, या जिसे वुड भी कहते हैं। जो जाइलम होता है वेस्कुलर बंडल का, वो लाई करता है कहाँ पे, टुवर्ड्स सेंटर में होता है और इसमें क्या-क्या पाया जाता है, वेसल्स या ट्रैकेट जिसे बोलेंगे, ट्रैकेट्स पाई जाती है। वेसल्स का दूसरा नाम ट्रैकिए, वुड फाइबर्स पाए जाते हैं, पैच ऑफ जाइलम या वुड पैरेन्काइमा भी पाया जाता है। वेसल्स जो है वो पोजेस करते हैं वेरियस काइंड की थिकनिंग्स, जैसे कि एनुलर होगी, स्पाइरल होगी, स्केलर फॉर्म होगी, रेटिकुलेट होगी, पिटेड होगी। ठीक, ट्रैकेट्स जो है वो पाए जाते हैं एसोसिएट किन के साथ, वेसल्स के साथ। इन सिमिलर वे में वुड फाइबर्स और वुड पैरेन्काइमा जो है वो भी पाया जाता है एसोसिएट एक दूसरे के साथ। जो जाइलम होता है या वुड पैरेन्काइमा होता है सेकेंडरी वुड का, वो यूजुअली थिक वॉल्ड होता है और लिग्निफाइड होता है। जाइलम एलिमेंट्स जैसे कि जो वेसल्स है और ट्रैकेट्स है वो क्या करते हैं, वो कंडक्ट करते हैं वाटर और मिनरल्स को, मिनरल साल्ट्स को, कहाँ से, रूट से लेकर लीव्स तक। वायर एज वुड या जाइलम पैरेन्काइमा जो होता है ये लिविंग टिश्यू होता है और ये, ये, और ये क्या करता है, ये स्टोरेज में हेल्प करता है। ठीक, और जो वुड फाइबर होता है ये मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है प्लांट बॉडी को।
अब पढ़ेंगे फ्लोएम बस्ट के बारे में। यूजुअली स्टम्प्स में क्या होता है, फ्लोएम जो है वो अवे पाया जाता है सेंटर ऑफ एक्सिस से और ये टुवर्ड्स पेरिफेरी पे होता है और इसमें सीव ट्यूब्स होती है जिसे सीव सेल्स कहते हैं दूसरा नाम। और सीव ट्यूब्स होंगे, कंपेनियन सेल्स होंगे खाली, या सीव ट्यूब्स होंगे या कंपेनियन सेल्स होंगी फ्लोएम पैरेन्काइमा के साथ। जिम्नोस्पर्म्स में इसे रिप्रेजेंट किया जाता है सीव सेल्स से खाली और मोस्ट मोनोकॉटिलिडॉन्स जो है इनमें सीव ट्यूब्स कंपेनियन सेल्स होती है। वायरस डाइकॉट्स डाइकॉटिलिडन्स में sieve tubes, companion cells, phloem parenchyma भी पाया जाता है। कंपेनियन सेल्स जो होती है और जो फ्लोएम पैरेन्काइमा होता है इसमें सिंपल पिट्स होते हैं उनके वॉल्स में, पर्टिकुलरली जो लाई करते हैं अगेंस्ट सीव ट्यूब्स। फ्लोएम जो है वो सर्व करता है ट्रांसलोकेशन में प्रिपेयर्ड कार्बोहाइड्रेट की लीव से लेकर स्टोरेज टिश्यू तक और बाकी अदर ग्रोइंग रीजन्स तक। सीव ट्यूब्स ट्रांसलोकेट करते हैं प्रोटीन्स को और बाकी अदर कार्बोहाइड्रेट्स को। फ्लोएम पैरेन्काइमा कंडक्ट करता है अमाइंस को, अमाइनो एसिड्स को और सॉल्युबल कार्बोहाइड्रेट्स को और कंपेनियन सेल्स को, और ये ऑल्सो ट्रांसलोकेट करता है मेनी सॉल्युबल फूड आइटम्स या मटेरियल्स। ऑल फ्लोएम एलिमेंट्स जो है वो लिविंग होती है और वो बनी हुई होती है सेलुलोज से। अब पढ़ेंगे कैम्बियम के बारे में। जाइलम और फ्लोएम के बीच थिन स्ट्रिप होती है प्राइमरी मेरिस्टम की जो पाई जाती है डाइकोटिलेडन स्टम्प्स में, उसे कहते हैं कैम्बियम। सेल्स जो होती है कैम्बियम की वो रेक्टेंगुलर होती है, थिन वॉल्ड होती है। कैम्बियम स्ट्रिप जो है ये यूनिसरेट भी होगा, मल्टी लेयर्ड भी होगा। कैम्बियल सेल्स जो होती है लिविंग होती है, सफिशिएंटली इलोंगेटेड होती है और इनमें ओब्लिक एंड्स होते हैं, लेकिन ये फ्लैटनेड होती है टेंजेंशियली और ये लगती है rectangular in cross section. Now comes types of vascular bundles. Vascular bundle जो है इसमें ये कंसिस्ट करता है स्ट्रैंड लाइक पोर्शन से जिनकी जाइलम फ्लोएम होता है प्राइमरी वेस्कुलर सिस्टम का। इस अरे ये जो अरेंजमेंट है जाइलम और फ्लोएम का वेस्कुलर बंडल्स में, इसे अरेंज किया गया है फॉलोइंग मेन टाइप्स में। पहला है radial, conjoint, कॉन्सेंट्रिक। रेडियल में क्या होता है, इसमें जाइलम और फ्लोएम लाई करते हैं radially side by side. Example roots of seed plants, ये मोस्ट प्रिमिटिव टाइप है। कॉन्जॉइंट में क्या होता है, दो टाइप्स के टिश्यू जो है वो सेपरेट होते हैं एक दूसरे से। यहाँ पे जाइलम फ्लोएम टुगेदर फॉर्म करता है बंडल। दो सब टाइप्स क्या है, कोलेटरल, बाइकोलेटरल। अब है कोलेटरल, जाइलम एंड फ्लोएम जो है वो लाई करता है टुगेदर सेम रेडियस पे in the position that xylem जो है वो लाई करेगा इनवर्ड्स और फ्लोएम जो है वो लाई करेगा आउटवर्ड्स। हियर फ्लोएम जो है वो ऑकर करता है जाइलम स्ट्रैंड के एक साइड से और डाइकॉट स्टम में क्या होता है, कैम्बियम बनता है किसके बीच, जाइलम फ्लोएम के बीच। सच बंडल्स को क्या कहते हैं, ओपन बंडल्स कहते हैं और ये पाए जाते हैं हिलैंथस में। जब कैम्बियम एब्सेंट होगा तब उसे कहेंगे क्लोज्ड, जैसे कि एग्जाम्पल है मोनोकॉटिलेडन स्टम्प्स की। बाइकोलेटरल में क्या होता है, सच बंडल्स में फ्लोएम जो है वो जाइलम के बोथ साइड से के अराउंड पाया जाता है। साइमल्टेनियसली दो कैम्बियम स्ट्रिप्स जो है वो भी ऑकर करती है। वेरियस एलिमेंट्स अरेंज होते हैं फॉलोइंग सीक्वेंस में, outer phloem, outer cambium, xylem और inner cambium and inner phloem. Such bundles commonly पाई जाती है मेंबर्स ऑफ क्यूकरबिटेसी में। सच बंडल्स ऑलवेज ओपन होती है। नाउ कम्स कॉन्सेंट्रिक, दोज जिसमें एक टाइप का टिश्यू सराउंड करेगा या एनशीथ करेगा दूसरे को। कंसेंट्रिक बंडल्स दो तरह की होती है, एम्फीवेसल, एम्फिक्रिबल। अगर जाइलम जो है वो सराउंड करेगा फ्लोएम को, उसे कहेंगे एम्फीवेसल बंडल, जैसे कि पाया जाता है ड्राइशेनिया में, यूका में एंड अदर मोनोकॉट्स में और कुछ डाइकॉट्स में। अगर फ्लोएम सराउंड करेगा जाइलम को तब उसे कहते हैं एम्फिक्राइबल, जो कि पाया जाता है बहुत सारे फर्न्स में। सच बंडल्स हमेशा क्लोज होते हैं। तो इस तरह से vascular Tissue System जो है हमारा ख़त्म होता है एंड ये हमने पढ़ लिया।